देशभव में बेकाबू कोरोना तेजी से बढ़ रहा है कोरोना के बढ़ते केस के चलते ही तीसरी लहर से इंकार नहीं किया जा सकता अब आलम यह हो चुका है कि कोरोना की चपेट में बिहार के दोनों डेपटी सीम भी आ चुके हैं तो जहां एक तरफ प्रशासन पूरी मुस्तेहदी से पूरी मुस्तेहदी से काम कर रहा है तो दूसी तरफ जो कोरोना है वो बढ़ता जा रहा है कई जगा जो लोग हैं वो लापरवाह नजर आ रहे हैं और आलम यह हो चला है कि हर जगा कोरोना के मामले बढ़ते हुए नजर पाए गए है तो कोरोना ने किसी को नहीं भक्षा है कोरोना एक संक्रवन है जो किसी को भी हो सकता है ऐसे में सिर्फ साथदानी ही बहुत जरूरी है अब कोरोना बे काबू हो चला है इसको अगर तीसरी लहर कहा जाए तो गलत नहीं होगा क्योंकि जिस तरह से कोरोना के आकड तैयारियां की गई है अस्पतालों में तमाम जो मैनेजमेंट है वो क्या गया है लेकिन पर भी कोरोना अपने पैर पसा रहा है और इसका सबसे बड़ा कारण है लापरवाही लापरवाही की वजह से ही ये कोरोना लगातार बढ़ रहा है